बड़वानी जिले के राजपूर में वीसी के माध्यम से मुख नियायादीश जबलपूर अजय मित्तल ने मद्धिस्था केंद्र का लोकारपन किया राजी विधिक सेवा पराधीकरण की मार्ग दर्शन में आज राजपूर इस्थित मध्य इस्था केंदर का लोकारपन किया गया। जिसे मुख्य न्यायादिश अजे मित्तल जबलपूर के द्वारा वीसी द्वारा किया गया। लोकारपन सम्हारों में शामिल होने आये जीला सत्र नियायादीश राजिस गुपता ने बताया कि पूरे प्रदेश में नियायलयों में मध्धी इस्था केंदर की स्थापना होती है उसी के चलते राजपूर में भी केंदर स्थापित किया गया है जहां पारिवारिक सहित नियायलाई न जाकर उनके विवादों को लेकर इसी केंद्र में मध्धी स्थाकर मामले सुलजाय जा सकेंगे और जो आमजन के लिए लाबधायक भी होंगे। मीडियेशन के माध्यम से सुल्जाय जा सकता है। इसके लिए यहां अपने आप में संपुर्ण केंद्र के रूप में विक्सित क्या गया है। और इससे पक्षकारों को शिग्र नियाय प्राप्ती में बहुत मदद मिलेगी। जिला बढवानी में विगत वर्ष दो नियायलयों को आईएसो प्रमानपत्र प्राप्त हुआ था। और राजपूर, अंजड और सेंध्वा नियायलय को इस वर्ष प्राप्त हुआ है। इस प्रमानपत्र का महत्व हम इस प्रकार से समझ सकते हैं। कि नियायलय में जो पक्षकारों के लिए सुविधा हैं, कार की गुणवत्ता, सेवा की गुणवत्ता, उसके बारे में उसकी माननेता के रूप में है प्रमानपत्र है। हेलो फ्रैंड्स, आप देख रहे हैं हमारा चैनल SW24 News, हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में लगें टेल आइकोन को दबाना बिलकुल भी ना भुलें।